Dear aspirant, Manu Academy में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। हमारा डिस्कशन चल रहा है The Code on Wages 2019। ये हमारा सेकेंड लेक्चर है और यहाँ से एक्चुअली हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं हमारे इस कोड को। आज हमारा चैप्टर नंबर वन है जो Preliminary है। इसमें कितने सेक्शन है चैप्टर नंबर वन में? That is from the section one to section four, जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है सेक्शन टू। उससे क्वेश्चन पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा है। और एज यूजुअल यहाँ पे आपको कुछ प्रैक्टिस MCQ भी मिलेंगे और ये जो परफॉर्मेंस स्केल है ये भी आपको लास्ट में मिलेगी, जैसे कि इससे पहले वाले वीडियो में मिली थी आपको। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार चैनल में आए हैं तो आपको पहले इंट्रोडक्शन वाला वीडियो देखना है, उसके बाद इस वीडियो पे आना है, तो चीज़ें आपको ज़्यादा क्लियर होंगी। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हो। अगर अच्छा रहा तो आंसर आपको खुद अटेम्प्ट करने हैं। मैं आज आंसर भी बताऊंगा, क्योंकि कुछ लोग कह रहे थे कि MCQ के आंसर आप साथ डिस्कस करते चलो, क्योंकि कुछ लोगों को परेशानी हो रही होगी समझने में, तो वो भी आज के वीडियो में हम लोग करने वाले हैं, पर उसके लिए आपको वीडियो देखना पड़ेगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो ये सारे प्लेटफॉर्म हैं जहां पे आप मुझसे जुड़ सकते हो। ये Telegram चैनल है जिस पे वीडियो की पीडीएफ आपको मिलेगी। ये ग्रुप है आपके डिस्कशन के लिए, यहाँ पे भी पीडीएफ मिलेगी। बाकी सारे प्लेटफॉर्म पे भी आप मुझसे जुड़ सकते हो। तो ये तो इंट्रोडक्शन वाली बात रही। तो ये सारे वो सेक्शंस हैं जिनको आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। सेक्शन वन जहाँ पे शॉर्ट टाइटल होता है, सेक्शन टू जिसमें डिफिनीशन दिया जाता है कि जो चीज़ें हमारे बेसिकली एक्ट में यूज किया जा रहा है वो पर्टिकुलर वर्ड है, उसका इंटरप्रिटेशन या मीनिंग क्या होगा, कोई अपना इंटरप्रिटेशन ना दे, उसमें ना घुसाए, इसके लिए होता है। Section three prohibition of discrimination on the ground of gender, जो कल भी मैंने बात किया था मेल फीमेल का। Decision as to dispute with regard of the same और सिमिलर नेचर, ये हम आगे जब पढ़ेंगे तो समझेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं। चलिए अब अपने पीडीएफ पे चलते हैं, जो हमारी एक्ट की पीडीएफ है, वहाँ से चीज़ों को समझेंगे और फिर से वापस अपने पीपीटी पे आएंगे। तो हम लोग यहाँ पे पीडीएफ पे आ चुके हैं। ये आपको गजट दिख रही है, गजट ऑफ भारत सरकार, जिसे भारत का राजपत्र कहा जाता है। कोई भी जो एक्ट हो, जो नोटिफिकेशन हो, गजट में पब्लिश किया जाता है तो उस दिन वो ऑफिशियल हो जाता है। तो ये गजट का जो पब्लिकेशन डेट है ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। यहाँ पे आपको डेट नज़र आ रहा है 1920, मतलब ये जो दिन है, इस दिन जो आपका ये The Code on Wages 2019 है ये इन्फोर्स हो गया। इसका पूरा एक प्रोसेस होता है, तो थोड़ा सा मैं डिटेल आपको बता देता हूँ कि जो ये हमारा कोड बिल है, इंट्रोडक्शन में तो हमने डिस्कस किया था कि बेसिकली ये किस किस एक्ट को रिप्लेस किया है। इस कोड को सबसे पहले 10 अगस्त, अगर मैं करेक्टली याद कर पा रहा हूँ, वो डेट इंपॉर्टेंट नहीं है तो आपको लिखना पढ़ना नहीं है उसको, 10 अगस्त 2017 में इसको सबसे पहले सरकार लेके आती है लोकसभा में।
बट वहाँ पे ये इस पे डिबेट होती है, बहस होती है और इसको पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी में भेज दिया जाता है। तो ये चला जाता है 21 अगस्त 2017 को पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी में। अब जो भी चीज़ वहाँ पे जाता है ना, तो एक तरह से कहते हैं कि ठंडे बस्ते में चला जाता है, उस पर बातें होती हैं। बाद में जो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है 2018 में कुछ रिकमेंडेशन देती है कि इसमें क्या-क्या चेंजेज होना चाहिए, वो चेंजेज होंगे, बट उससे पहले आ जाता है इलेक्शन। अब वो चेंजेज करने के बाद फिर सरकार को क्या करना पड़ता है, इसको लोकसभा में या राज्यसभा में प्रेजेंट करना पड़ता पास करने के लिए। तो वो चेंजेज होते उससे पहले 2019 का इलेक्शन आ गया और ये बिल ऐसे ही पड़ी रही। बिल मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जब तक कोई चीज़ पास नहीं होता है तब तक उसे हम बिल कहते हैं, और जब कोई बिल पास हो जाती है, प्रेसिडेंट से अप्रूव हो जाता है, तो वो एक्ट बन जाता है, लॉ बन जाता है, ठीक है। तो ये बिल क्या है, ऐसे ही पड़ी रही और डिसॉल्व हो गई। जब दोबारा मोदी गवर्नमेंट चुन के आई तो फिर से इसको रिप्रेजेंट किया गया। तो दोबारा से इसको 30 जुलाई 2019 को इसको लोकसभा में प्रेजेंट किया गया। लोकसभा में प्रेजेंट नहीं, पास करा लिया गया, इससे पहले प्रेजेंट किया गया। 2 अगस्त को इसको राज्यसभा से पास करा लिया गया। 8 अगस्त को इसको प्रेसिडेंट के पास भेज दिया गया और उसी दिन प्रेसिडेंट पे इसकी साइन हो गई और फिर से इसको ऑफिशियल गजट में पब्लिश कर दिया गया। तो इन शॉर्ट अगर आपसे पूछा जाता है एग्जाम में कि ये जो the code on wages act है 1920, इसको इन्फोर्स कब किया गया था, तो वो डेट होगी एट्थ ऑफ अगस्त। यहाँ पे मेंशन भी किया गया है कि कोई चीज़, कोई डॉक्यूमेंट उसी डेट से वैलिड होता है जब उसको ऑफिशियल गजट में पब्लिश कर दिया जाता है। कहाँ तक एक्सटेंडेड है, तो इसकी जो टेरिटोरियल आप कह सकते हो वैलिडिटी है वो पूरे देश में है, मतलब देश में हर जगह लगेगा। थोड़े बहुत चेंजेज के साथ हो सकता है क्योंकि ये कंकरेंट लिस्ट है, जो पावर, जो ज्यूरिडिक्शन दिया गया स्टेट गवर्नमेंट का, स्टेट गवर्नमेंट बेसिकली उसमें थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन कर सकती है, तो डेफिनेटली उसकी लैंग्वेज उसी भाषा में यहाँ पे लिखा गया रहता है, तो उससे कोई कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट नहीं होता है। आगे जब हम पढ़ेंगे तो आपको समझ में भी आएगा कि क्या चीज़ें बेसिकली इस एक्ट की कौन सा पोर्शन है जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट अमेंड कर सकती है और वो कौन सा पोर्शन है जिसको स्टेट गवर्नमेंट अमेंड कर सकती है या उससे रिलेटेड कोई नोटिफिकेशन ला सकती है। दूसरा जो इसका सेक्शन है, ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है ना, इसको हम कहते हैं सेक्शन, ठीक है। तो सेकंड जो सेक्शन है वो डेफिनेशन का होता है। कहीं पे भी आप देखोगे तो जनरली यही फॉर्मेट होता है। पहले में नोमेनक्लेचर होता है। नोमेनक्लेचर में देखो यहाँ पे कहा गया है this act may be called on the wages 2019, तो ये इसका नोमेनक्लेचर है, ठीक है। सेकेंड में डिफिनीशन होती है। डिफिनीशन मतलब वो चीजें, वो वर्ड्स जिस पे कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है और वो बेसिकली एक्ट में यूज किया गया है और उसका अलग-अलग इंटरप्रिटेशन हो सकता है, तो सरकार अलग-अलग इंटरप्रिटेशन से बचने के लिए यहाँ पे उन वर्ड्स की डिफिनीशन दे देती है ताकि यही अगर मान लीजिए कोई मैटर कोर्ट और ट्रिब्यूनल में जाता है तो ऐसा ना हो कि अकाउंटिंग ईयर की बात आई तो कोई कह रहा है कि हम किसी मंथ से लेंगे, कोई कह रहा है किसी मंथ से लेंगे, तो उसीलिए यहाँ पे डिफाइन कर दिया जाता है। तो इस तरीके की डिफिनीशन है, ये डिफिनीशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, इसीलिए यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा कि चीज़ें हाईलाइट किया हुआ है। एडवाइजरी बोर्ड क्या होता है, तो एडवाइजरी बोर्ड आगे हम पढ़ेंगे जब चैप्टर नंबर फाइव पढ़ेंगे, वहां पे जो सेक्शन 42 है वहां पे डिटेल एडवाइजरी बोर्ड के बारे में डिस्कशन किया गया है सेंटर और स्टेट के, आगे हम पढ़ेंगे, बट यहाँ पे एडवाइजरी बोर्ड की डिफिनीशन है एज सच आगे आपके चैप्टर नंबर फाइव में इसके बारे में डिटेल में है। एग्रीकल्चर टैक्स सिंपल जैसे नजर आ रहा है कि एग्रीकल्चर रिसोर्सेज पे जो टैक्स लगाए जाएंगे उसे हम कहेंगे agriculture tax. Appropriate government, government किसे कहेंगे ना, तो कोई भी स्टैब्लिशमेंट जैसे यहाँ पे मेंशन किया गया है इस तरीके के स्टैब्लिशमेंट, फिर या स्टेट की स्टैब्लिशमेंट, वो सब किस में आएंगी, गवर्नमेंट में आएंगी। या फिर बहुत ही सिंपल और नॉर्मल भाषा में समझने की बात किया जाए तो कहीं पे अगर मान लीजिए लिखा गया रहेगा गवर्नमेंट या अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट लिखा गया रहेगा तो आपको यही चीज़ समझना है कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की जो एस्टेब्लिशमेंट है, एस्टेब्लिशमेंट मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाई गई कंपनी या फिर जिसे हम सरकारी कंपनी कहते हैं, ये उनकी बात कर रहे हैं। कहीं पे अगर वो एक्ट में यूज होता है वर्ड तो। कंपनी किसे कहेंगे, तो कंपनी का डिफिनीशन यहाँ पे नहीं दिया गया है। कहा गया है कि जो कंपनी एक्ट 2013 है वहां का जो सेक्शन टू है वहां पे भी Preliminary आपका चैप्टर होगा वन, जहां पे डिफिनीशन दिया गया रहता है सेक्शन टू में, जैसे यहाँ पे दिया गया है। तो सेक्शन टू का सब क्लॉज ट्वेंटी है, वहां पे कंपनी की डिफिनीशंस दिया गया है। तो कंपनी मतलब कोई भी स्टैब्लिशमेंट है ना जो कि अंडर द सेक्शन ट्वेंटी थर्टीन बनाई गई है, उसे हम कंपनी कहते हैं। ये एक्ट भी आपको पढ़ना है, जब हम पढ़ेंगे तो और भी चीज़ें डिस्कस करेंगे। यहाँ पे एज सच इसका बहुत ज़्यादा यूज है नहीं। कॉन्ट्रैक्टर क्या होता है या कॉन्ट्रैक्टर किसे हम कहेंगे, मतलब ऐसा पर्सन जो इन्वॉल्व हो, जैसे आपको गुड्स सप्लाई कर रहा है, आर्टिकल सप्लाई कर रहा है, आपको कॉन्ट्रैक्ट पे लेबर सप्लाई कर रहा है, आपके मैन्युफैक्चरिंग में कुछ सप्लाई कर रहा है, तो उसे हम कॉन्ट्रैक्टर कहेंगे ना। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये सारी चीज़ें हो रही हैं। ध्यान देना, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान से पढ़ना है। जो एक्ट होता है ना उसमें जो कॉमा फुल स्टॉप होता है उन सबकी वैल्यू होती है, क्योंकि इंटरप्रिटेशन ही होता है इसमें। तो आपको ध्यान से पढ़ना है, क्योंकि क्वेश्चन जो आगे आपको मिलेंगे वो ऐसे ही मिलेंगे कि अगर ध्यान से आपने नहीं पढ़ा है तो आंसर नहीं कर पाओगे। इसीलिए आज मैं क्वेश्चन का डिस्कशन भी करने वाला हूँ।
जो आपका जी डिफिनीशन है दैट इज कॉन्ट्रैक्ट लेबर, ये मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए, इससे क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। तो कॉन्ट्रैक्ट लेबर किसे कहते हैं हम? तो contract labour that mean the worker who shall be deemed to be employed in the connection with the work on establishment, ये तो बेसिक चीज़ें लिखा गया है। When he is hired और connection with the such work that through the contractor, मतलब इन शॉर्ट ये सारा कुछ लिखने का मतलब बस इनका ये है कि अगर कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू आपको हायर किया गया है, कोई भी हो सकता है ना, वो कोई भी हो सकता है जिसको कॉन्ट्रैक्टर हायर किया हो, विथ और without the knowledge of the principal employer. Contractor का मतलब क्या है, जैसे कोई एक आदमी है वो कंपनी चला रहा है, उसको कुछ वर्कर की जरूरत पड़ गई, तो ये किसी आदमी से कहा कि आप हमें वर्कर ला के दे दो। अब जरूरी नहीं है कि ये जो वर्कर प्रोवाइड कराएगा वो सारे वर्कर इसके नॉलेज में ही हो, हो सकता है इसके नॉलेज में हो भी, हो सकता है ना भी हो। मतलब इन शॉर्ट है जो कॉन्ट्रैक्ट लेबर है ना, उसको डायरेक्टली जो प्रिंसिपल एम्प्लॉयर है वो हायर नहीं करता है, उसको कौन हायर करता है, कॉन्ट्रैक्टर हायर करता है। कॉन्ट्रैक्टर उसको परमानेंट बेसिस पे भी हायर कर सकता है, टेम्पररी बेसिस पे भी हायर कर सकता है, that is the contractor lookout. But जो प्रिंसिपल एम्प्लॉयर है ना, उससे वो डायरेक्टली कनेक्ट नहीं होंगे, वो कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू आएंगे, तो उसे हम कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट लेबर। समझ में आ गया आपको? But does not include the worker, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ध्यान में रखना है। Other than the part time employ, देखो पार्ट टाइम तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आ गए, अब इनके अलावा किसको कॉन्ट्रैक्ट पे हम कंसीडर नहीं करेंगे उसकी बात कर रहा है, कौन से लोग होंगे जिनको हम कॉन्ट्रैक्ट लेबर नहीं करेंगे। Is regularly employed by the contractor, मतलब अगर कॉन्ट्रैक्टर भी किसी को रेगुलरली एम्प्लॉयमेंट देता है तो उसे हम कॉन्ट्रैक्ट लेबर के कैटेगरी में नहीं रखेंगे। जैसे मान लीजिए किसी को उसने परमानेंट जॉब दे रखा है और वो बहुत सारी चीज़ें पाता है, जैसे उसको कुछ पे मिल रहा है, सोशल सिक्योरिटी मिल रही है, बाकी जो वेलफेयर की स्कीम्स हैं वो आ रही हैं। जैसे बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्टर होते हैं ना, तो वो परमानेंट एम्प्लॉय भी रखते हैं। ऐसा नहीं कि कॉन्ट्रैक्टर है तो हमेशा टेम्पररी एम्प्लॉय रखेगा कि काम करो पैसा लो जाओ, ऐसा जरूरी नहीं होता है। बहुत सारे कॉन्ट्रैक्टर होते हैं जो परमानेंट एम्प्लॉय रखते हैं। तो अगर कॉन्ट्रैक्टर है बट परमानेंट एम्प्लॉय रख रखा है तो ऐसे लोग कॉन्ट्रैक्ट लेबर की कैटेगरी में नहीं आएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना आपकी कॉन्ट्रैक्ट लेबर हम किसे कहते हैं, क्वेश्चन पूछा जाता है। कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या है आप सभी को पता है, ये बेसिकली कोऑपरेटिव का एक्ट है, उसके अंदर में जो रजिस्टर होगा कोऑपरेटिव सोसाइटी कहलाएगा। कोऑपरेशन कौन कहलाएगा, मतलब जो कंपनी और कोऑपरेटिव सोसाइटी में नहीं आएगा वो कोऑपरेशन कहलाएगा। तो आपने देखा होगा कई सारे जगह पे कोऑपरे-, कोऑपरेशन लिखा रहता है, कई सारे जगह पे कोऑपरेटिव सोसाइटी लिखा रहता है। तो ये आगे जब आप, अ, एक्ट दूसरे एक्ट पढ़ोगे तो वहाँ पे इन सब के बारे में डिटेल में डिस्कशन होगा, बट एज सच यहाँ पे आपको जानना है कि वो सारी चीज़ें क्या हैं, क्योंकि इनका यूज़ आएगा। डायरेक्ट टैक्स मतलब क्या होता है, जैसे कि इनकम टैक्स आपको आपको पता है टैक्स कितने प्रकार के होते हैं। ब्रॉडली बात करें तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स होता है। डायरेक्ट टैक्स जो आप डायरेक्टली देते हो सरकार को, इनडायरेक्ट टैक्स जो इनडायरेक्टली देते हो आपको पता नहीं चलता है। जैसे सामान खरीद रहे हो उस पर टैक्स है तो वो इनडायरेक्ट हो गया। इनकम टैक्स आप देते हो डायरेक्ट टैक्स हो गया। तो यहाँ पे लिखा गया है इनकम टैक्स 1961 के अंदर पे आता है। फिर कंपनी का कोई प्रॉफिट हो रहा है उसका टैक्स जो आप पे कर रहे हो ये भी डायरेक्ट टैक्स है। फिर एग्रीकल्चर इनकम पे जो टैक्स पे कर रहे हो ये भी है आपके डायरेक्ट टैक्स में आता है। फिर any other tax which having regard of its nature और incidence may be declared by the central government, ठीक है। और भी कोई टैक्स है ना जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट डायरेक्ट टैक्स में इंक्लूड करना चाहती है तो उस टाइम पे वो वाला टैक्स अभी के लिए कुछ मेंशन कर रखा है, बाद में सरकार जैसे जैसे चेंजेज आते रहते हैं तो सरकार इन्हीं सारे सेक्शन का यूज करके, इन्हीं सारे सेक्शन से पावर मिलता है इनको, क्योंकि सरकार यहाँ पे ऐड कर सकती है। तो देखो कहा गया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट अगर कुछ ऐड करना चाहती है तो ऐड कर देगी। तो जब सेंट्रल गवर्नमेंट ऐड करेगी तो वहाँ पे लिखा रहेगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो आपका कोड 1920 है उसके सेक्शन 2 के सब सेक्शंस, जो भी यहाँ पे सब सेक्शन है, सब सेक्शन वन एच या वाट एवर दैट, इससे एम्पावर्ड होकर ये चीज़ें ऐड कर रही है। वो हम जब मोटर व्हीकल एक्ट पढ़ रहे थे तो वहाँ पे भी ये सारी चीज़ें आ रही थी। चलिए नेक्स्ट है आपका एम्प्लॉय। एम्प्लॉय कौन होता है भाई? सिंपल, जैसे आप कहीं पे जॉब करते हो तो आप क्या हो, एम्प्लॉय है। अब यहाँ पे क्या चीज़ें आपको ध्यान देना है, कौन कौन एम्प्लॉय में नहीं आता है, तो ये ध्यान दीजिए। Any member of the armed forces, government मतलब आर्म्ड फोर्सेज जो है वो लोग इसमें इंक्लूड नहीं होते हैं, तो ध्यान रखना है ये लोग इंक्लूड नहीं होते हैं। और जो लोग अप्रेंटिस का जॉब करते हैं वो लोग भी यहाँ पे इंक्लूड नहीं होते हैं। बहुत बार आपने सुना होगा ना, कंपनी अप्रेंटिस बेसिस पे हायर करती है, एक आध महीने के लिए आपको कुछ सिखाती हैं, आप उनके लिए कुछ काम करते हो, इसके बाद निकाल देती हैं। आप उनसे क्लेम नहीं कर सकते कि हम आपके एम्प्लॉय हैं, हमको कंपनसेशन दो, हमको कैसे निकाल दिया, आप कोर्ट भी नहीं जा सकते हो। तो एम्प्लॉय समझ में आ गया, एक तो ये इंक्लूड एक्सक्लूड हैं और एक जो आर्म्ड फोर्सेज वाले हैं वो एक्सक्लूड हैं। बाकी central government, private government, state government में जो लोग भी काम करते हैं उन सबको आप इन शॉर्ट एम्प्लॉय कह सकते हो। एम्प्लॉयर कौन होता है? जो जॉब देने वाला है उसे हम एम्प्लॉयर कहते हैं, ठीक है। जॉब कोई भी दे सकता है, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट अपने कंपनी में दे रही है तो सेंट्रल गवर्नमेंट भी एक तरह की एम्प्लॉयर है, स्टेट गवर्नमेंट भी है, प्राइवेट कंपनियां भी हैं, कॉन्ट्रैक्टर भी है, सारे लोग एम्प्लॉयर की कैटेगरी में आते हैं जो जॉब दे रहे हैं, एक या एक से ज़्यादा आदमी को अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं काम करने की, उसके बेसिस पे उसको कुछ वेजेस दे रहे हैं, मतलब पैसा दे रहे हैं, वो सारे किस कैटेगरी में आएंगे, एम्प्लॉयर की कैटेगरी में आएंगे। और भी कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि और किसको आप एम्प्लॉयर कह सकते हो। जैसे कंपनी का मैनेजर होता है ना, तो मैनेजर भी जनरली क्या करता है, लोगों को जॉब देता है, हायर करता है, तो क्या वो भी एम्प्लॉयर में आएगा या फिर कंपनी का जो चेयरमैन होगा केवल उसी को एम्प्लॉयर कहेंगे।
तो यहाँ पे जो मैनेजर होगा आपका, जो एचआर होगा, या फिर ऐसा कोई भी आदमी जिसके पास ये लीगली लीगल पावर है कि वो किसी को हायर कर सकता है आपके कंपनी के लिए, वो सभी किस में आते हैं, एम्प्लॉयर में आते हैं। कुछ का मान लीजिए यहाँ पे नाम ले रखा है, जैसे मैनेजर, डायरेक्टर, मैनेजिंग डायरेक्टर, इन सब की पोस्ट का नाम मेंशन कर रखा है। इसके अलावा आपका कॉन्ट्रैक्टर मेंशन कर रखा है, ये भी एम्प्लॉयर है। यहाँ पे ये पॉइंट देखो, लीगल रिप्रेजेंटेटिव, जैसे मैंने एचआर का नाम लिया तो अब एचआर यहाँ पे पोस्ट मेंशन नहीं है, इसका मतलब ऐसा नहीं कि एचआर एम्प्लॉयर नहीं है, वो भी एचआर मतलब वो भी एम्प्लॉयर है। क्यों? क्योंकि वो कंपनी का या फिर एम्प्लॉयर का लीगल रिप्रेजेंटेटिव है कि on the behalf of employer वो लोगों को हायर कर रहा है, ज्वाइन करवा रहा है आपकी कंपनी को, तो वो भी किस में आएगा, एम्प्लॉयर के कैटेगरी में ही आएगा। इस्टेब्लिशमेंट क्या होता है? इस्टेब्लिशमेंट मतलब कोई भी इंडस्ट्री या कोई भी कंपनी, कोई भी बिजनेस जहाँ पे ट्रेड हो रहा है, मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, वो बेसिकली किस में आता है, इस्टेब्लिशमेंट आता है। और ये बेसिकली जो गवर्नमेंट की कंपनीज हैं उनको भी यहाँ पे इंक्लूड करता है। मतलब इस्टेब्लिशमेंट ले लिया तो सारा कुछ आ गया उसमें, जितनी भी कंपनीज आप देख रहे हो, जो भी कर रहे हैं, चाहे किसी भी चीज़ का बिजनेस कर रहे हैं, वो सब किस में आ गए, इस्टेब्लिशमेंट में आ गए। फैक्ट्री क्या होता है? अगेन ये फैक्ट्री एक्ट में मेंशन है कि फैक्ट्री किसे आप कहोगे, तो कोई भी ऐसी प्रीमाइसेस जहाँ पे 10 या 10 से ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं, कुछ भी काम कर रहे हैं ना, जैसे ट्रेड कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, किसी भी टाइप का कुछ कर रहे हैं, तो उसे हम क्या कहेंगे, फैक्ट्री कहेंगे। ये कहाँ पे मेंशन है, आपका जो फैक्ट्री एक्ट है 1948, ये भी आपको डिटेल में पढ़ना है। उसके हिसाब से फैक्ट्री को हम एक प्रीमाइसेस जहाँ पे 10 से या 10 से ज़्यादा लोग काम करते हैं उसे कहते हैं। वहाँ पे डिटेल डेफिनेशन है, प्रोवाइडेड भी कुछ दिया गया है कि और क्या कंडीशन इसके साथ होनी चाहिए, तो वो चीज़ें हम बाद में जब फैक्ट्री एक्ट पढ़ेंगे तब देखेंगे। बट अभी सारी चीज़ें अगर यहाँ पे इंक्लूड करना शुरू करेंगे तो फिर हमको दूसरे दूसरे एक्ट में छलांग लगाने पड़ेंगे। कुछ बेसिक चीज़ें हम यहाँ पे जानते हुए चल रहे हैं, बट इस सेक्शन के हिसाब से जो मिनिमम चीज़ें आपको जाननी चाहिए वो चीज़ें मैं आपको बताते चलूँगा। गवर्नमेंट एस्टेब्लिशमेंट मतलब एनी ऑफिस और डिपार्टमेंट ऑफ द गवर्नमेंट या फिर लोकल अथॉरिटी, उसे हम कहेंगे गवर्नमेंट एस्टेब्लिशमेंट। अगर कहीं पे इन्होंने मेंशन कर रखा है इनकम टैक्स, उसका मतलब है टैक्स एक्ट की ये बात कर रहे हैं। कहीं पे अगर मान लीजिए कोई डिस्प्यूट हो जाता है, डिस्प्यूट मीट मतलब क्या होता है, डिफरेंसेस होता है, किसी भी टाइप का डिफरेंसेस हो, जैसे एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर के बीच में डिफरेंसेस हो गया, एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर के बीच में डिफरेंसेस हो गया, एम्प्लॉय एम्प्लॉय के बीच में डिफरेंसेस हो गया, तो कहीं पे भी डिफरेंसेस होते हैं उसी को हम इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट कहते हैं ना। मान लीजिए आप जब कहीं पे जाते हो ट्रिब्यूनल में या कोर्ट में, तो वहाँ पे जो वर्ड यूज़ होगा ना, वो ये वर्ड यूज़ नहीं होगा कि आप दोनों के बीच में डिफरेंसेस थे, वहाँ पे ये लीगल लैंग्वेज जो होती है ये यूज़ होता है। इसीलिए जनरली हम जब कोई एप्लीकेशन पढ़ते हैं लीगलिटी का तो वो हमको समझ में नहीं आता है, क्योंकि वहाँ पे ये सारे वर्ड यूज़ किए गए होते हैं और हमको उसकी डिफिनीशन नहीं पता होती है as per the act. But आप इसके ऑफिसर बनोगे, जैसे आप जिस पोस्ट के लिए यहाँ पे पढ़ रहे हो इंडस्ट्रियल ऑफिसर के लिए, तो आपका काम वही होगा, तो आपको जानना चाहिए। इसीलिए GPSC ने, मैं तो GPSC की बात कर रहा हूँ, और भी जहाँ पे ये सिलेबस होगा तो आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही ये सिलेबस इसमें ऐड किया गया है। नेक्स्ट है जो आपका इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर, इसको मैंने कल वाले वीडियो में कहा था कि इसी के लिए बेसिकली इस एक्ट का क्रिटिसिज्म भी हो रहा है कि किसी आदमी के हाथ में दिया जा रहा है कि वही सारा कुछ है, वही भाग्य विधाता है। जैसे इंस्पेक्टर और फैसिलिटेटर की डिफिनीशंस आगे हम लोग पढ़ेंगे, वहाँ पे मेंशन किया गया है डिटेल में। बट अभी आप ये जान लो कि ये इसका काम क्या होता है। थोड़ा सा मैं बेसिक बता देता हूँ, आगे डिटेल में बताऊँगा। बेसिकली इसका काम होता है कि ये जो एक्ट है, ये जो कोड एक्ट है, code on wages 1920, 2019, इसके जो प्रोविजंस हैं उसको इम्प्लीमेंट करना है उसको इंडस्ट्री में। जैसे जो भी चीज़ें यहाँ पे इंडस्ट्री के लिए बताई गई हैं उसको देखना है ऑफिसर को कि ये सारी चीज़ें इम्प्लीमेंट हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं। जैसे मिनिमम वेजेस कुछ डिफाइन किया गया है स्टेट गवर्नमेंट द्वारा, तो क्या जितने भी लोग काम कर रहे हैं उनको मिनिमम वेजेज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, ओवर टाइम कर रहे हैं तो वो मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, बाकी जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं जो कि इस एक्ट में बताई गई हैं वो चीज़ें हैं कि नहीं, जो रूल्स उसके लिए प्रोविजंस बनाए गए हैं वो कंपनी वाला फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वो सारा इंस्पेक्ट करना, जो उसके लिए रजिस्टर्ड मेंटेन किया गया है उसको सीज करना, उसको इंस्पेक्ट करना। कोई भी आदमी हो कंपनी प्रेमाइसिस में तो इसके पास पावर होता है कि उससे पूछताछ ये कर सकता है कंपनी से रिलेटेड, तो ये सारा इसका पावर होता है। तो इसीलिए कहा जाता है, मतलब कहा गया था, कल हम डिस्कस कर रहे थे कि इंस्पेक्शन के लिए ना कोई प्रॉपर मैकेनिज्म होना चाहिए, ना कि एक आदमी होना चाहिए, ठीक है। अब एक आदमी गया, मान लीजिए वेजेस की बात किया, कल भी मैंने आपको बताया था, तो पकड़ लिया कि ठीक है भाई यहाँ पे जो कंपनी वाले हैं जो मिनिमम वेजेस डिफाइन है वो नहीं दे रहे हैं लेबर को, तो कंपनी वाला कहेगा ठीक है भाई मैंने मिनिमम वेजेस नहीं दिया, इससे मेरा इतना बचत हुआ, अब तुम इसका इतना ले लो, तो सेटिंग के चांसेज होते हैं। तो इन जनरल इसलिए इसको क्रिटिसाइज किया जाता है कि एक मैकेनिज्म होना चाहिए। इसको सरकार ने इंट्रोड्यूस किया है। जैसे आपकी जो पोस्ट है industrial safety and health officer, इसका काम भी वही है। तो आप गए काम करने तो भाई आपके नीयत पे तो क्वेश्चन मार्क आ ही सकता है ना। इस बात की क्या गारंटी है कि आप जो चीज़ें देखोगे वही बोलोगे, उसी के हिसाब से एक्शन लोगे। हो सकता है एक्शन आप विटामिन एम के हिसाब से लेने लग जाओ।
नेक्स्ट है जो आपका नोटिफिकेशन, कोई भी चीज़ नोटिफाई करना है तो जो गजट ऑफ इंडिया उसमें पब्लिश करना होगा। डिफिनीशन ये भी दिया गया है कि सेम वर्क या सिमिलर वर्क या फिर जो आपका सेम सिमिलर नेचर होता है वो क्या होता है सेम वर्क का। तो ये क्यों कहा गया है, क्योंकि कई बार डिस्क्रिमिनेशन देखा गया, आगे हम देखेंगे जो सेक्शन थ्री है उसमें शायद मेंशन किया गया है। कई बार जेंडर डिस्क्रिमिनेशन होने लगता है कि हमने कल भी कहा था कि सेम काम के लिए अलग अलग वेजेस दिए जाते हैं, तो अब सेम काम किसको कहेंगे, ये कौन डिफाइन करेगा, तो इस पर भी कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। तो इसीलिए यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है कि ऐसे काम जिसमें मतलब सेम ऐसी सेम टाइप की स्किल्स, एफर्ट, एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है, उसे तो हम सेम वर्क ही कहेंगे ना। जैसे मान लीजिए किसी कंपनी ने पोस्ट निकाला आ, किसी इंजीनियरिंग का, ठीक है, और उसने बोल दिया कि इंजीनियर की ये प्रोफाइल है, ये रिक्वायरमेंट है हमारा, ये एक्सपीरियंस चाहिए, ये क्वालिफिकेशन चाहिए और ये हमारी रिक्वायरमेंट है, तो उतना मेंशन हो गया। अब उसमें एक मेल कैंडिडेट भी आया, एक फीमेल कैंडिडेट भी आया, तो ये श्योर करता है ये हमारा कोड बिल कि आप ऐसा ना करो कि इसी काम के लिए जो प्रोफाइल आपने मेंशन कर रखा है उसमें मेल को ज़्यादा पैसा दो, फीमेल को कम पैसा दो, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। आगे हम देखेंगे। अब ऐसा क्यों होता है प्रैक्टिकलिटी प्रैक्टिकलिटी में ये इसलिए होता है क्योंकि लोगों को लगता है कि आदमी ज़्यादा काम, जैसे मान लीजिए कहीं पे सेल्स की जॉब है, कहीं पे मैन्युफैक्चरिंग की जॉब है, जिसमें ये मान के चलते हैं, जनरली ये ओपिनियन है, ऐसा होता है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, मान के चलते हैं कि आदमी ज़्यादा कर पाएगा, तो चीज़ें लगती हैं कि ठीक है आदमी को हायर करो, औरत को ना करो, या फिर औरत को लेना ही है, फीमेल को लेना ही है तो कम वेजेस दे दो, कम पे काम करने को कई बार वो तैयार भी हो जाते हैं। तो वो डिस्क्रिमिनेशन ना हो उसके हिसाब से यहाँ पे डिफिनेशन दिया गया है और आगे एक सेक्शन भी इसमें ऐड किया गया है जिसके लिए अप्रिशिएट भी किया गया कि ये चीज़ें होनी चाहिए, मतलब जेंडर इक्वलिटी होना चाहिए। ट्रिब्यूनल क्या है, मान लीजिए कोई कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है, कहीं पे स्टेट आता है, मतलब वहाँ पे यूनियन टेरिटरी की बात हो रही है। ट्रिब्यूनल क्या है, मान लीजिए कहीं पे कॉन्फ्लिक्ट आता है, ट्रिब्यूनल में जाना है, तो जो आपका इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट है उसकी बात कर रहे हैं, वहाँ पे पूरा डिटेल चीज़ें होती हैं कि कैसे आपको अप्लीकेशन करना है, कैसे आपको सुना जाएगा, कितने टाइम में केस डिस्पोजल होगा, आप सेटिस्फाई नहीं हो तो उसके आगे क्या करना हो, ये सारी चीज़ें वहाँ पे पूरा प्रोसीजर मेंशन होता है। वेजेज, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना, कंफ्यूजन होता है। कल भी मैंने इस पे क्वेश्चन पूछा था और आज भी लास्ट में आपको क्वेश्चन इस पे मिलेगा, तो आप ध्यान से समझ लो ताकि कोई गलती ना हो। वेजेज मीन्स वो सारे रेमुनरेशन जो आपको सैलरी या फिर अलाउंसेस के रूप में मिलते हैं वे वेजेज में इंक्लूड होती हैं। जैसे यहाँ पे बेसिक पे है, डियरनेस अलाउंसेज है, आपका रिटर्निंग अलाउंसेज है। क्या चीज़ें इंक्लूड नहीं होती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। ये ध्यान रखोगे तभी आप MCQ का आंसर दे पाओगे।
कोई भी बोनस आपको दिया जा रहा है तो वो इंक्लूड नहीं किया जाएगा वेजेस में। इसका कई बार मिसयूज भी होता है, क्योंकि आपको पता है कि कई सारे अलाउंसेज होते हैं जिसके लिए आपको इनकम टैक्स पे नहीं करना पड़ता है। तो कई सारी कंपनियां इस चीज़ का फ़ायदा उठाती हैं कि बेसिक पे कम रखेंगी, आपको मिसलेनियस अलाउंसेज, मेडिकल अलाउंसेज, तो आपको ये अलाउंसेज वो अलाउंसेज मिला के ज़्यादा दे देंगी सैलरी, आपको टैक्स कम पे करना पड़ेगा। जनरली ये पहले पीएसयूज में देखा जाता था, बट सरकार धीरे धीरे उसको काउंट डाउन कर रही है। तो कोई भी आपको बोनस दिया जा रहा है वहाँ पे भी लिमिट होता है, ऐसा नहीं कि वो बढ़ा दो, वो बेसिक पे के 15% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए बोनस की अगर हम बात करें तो, उससे ज़्यादा रहेगा तो उसको वेजेज में इंक्लूड कर लिया जाएगा। तो कई सारी चीज़ें होती हैं जिसको हम इंक्लूड नहीं करेंगे, जैसे बोनस हो गया आपका, आपको मान लीजिए हाउस एकोमोडेशन दिया जा रहा है, आपको लाइट का पैसा दिया जा रहा है, मेडिकल, वाटर, अमेनिटी, ऐसी कोई चीज़ें आपको दी जा रही हैं तो वो आपके वेजेज में इंक्लूड नहीं किया जाएगा। और मान लीजिए कोई ऐसा कंट्रीब्यूशन कर रहा है एम्प्लॉयर आपके पेंशन में, आपके प्रोविडेंट फंड में, तो वो भी वेजेज में इंक्लूड नहीं किया जाएगा। ध्यान रखना, ये सारे इनकम टैक्स में टैक्सेबल तो होती हैं, मगर आप क्लेम कर सकते हो कि मुझे ये रिफंड करो क्योंकि ये मेरे खर्च हो गए, खर्चे हैं। जैसे मेडिकल अलाउंसेज मिलता है, आप टैक्स पे करते हो, बाद में क्लेम कर देते हो तो मेडिकल क्लेम में चला जाता है, फिर एचआरओ भी क्लेम कर देते हो आप। तो इस तरीके से ये चीज़ें क्लेम करके आप पैसा वापस ले लेते हो। तो कंपनीज का बेसिकली एम्प्लॉय को बेनिफिट्स देने के लिए कभी-कभी ये चीज़ें बढ़ा दी जाती हैं, बेसिक पे कम कर दिया जाता है, तो ये चीज़ें होती हैं। बाकी जो आपका ट्रेवलिंग अलाउंसेज है, हाउस रेंट तो ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया है। तो ये सारी चीज़ें आपकी अकोमोडेट नहीं की जाती हैं वेजेज में, तो ध्यान रखना, इस पे MCQ पूछा जा सकता है। और भी चीज़ें यहाँ पे मेंशन हैं, ओवर टाइम का अलाउंसेज हुआ, कोई कमीशन हुआ, कई सारी जॉब होती है ना जिसमें आपको कमीशन दिया जाता है, जनरली सेल्स में ऐसा देखा जाता है, या फिर आपका रिटायरमेंट या फिर टर्मिनेशन के टाइम पे जो आपको पैसे मिले, ये सारी चीज़ें इंक्लूड नहीं होती हैं आपके वेजेज में। प्रोवाइडेड डेट, ये भी ध्यान रखना है, इस पे भी MCQ बनाया जा सकता है। प्रोवाइडेड डेट किसकी ये बात कर रहे हैं, आपके क्लॉज 1 के सब क्लॉज ए की, मतलब जो बोनस वाला पॉइंट था उसका, कि ये 15% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो लोग क्या करेंगे, सैलरी कट करके बोनस के फॉर्मेट में आपको पैसा देना स्टार्ट कर देंगे, तो वो इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, सरकार की तरफ से कंस्ट्रेंड है। और वो चीज़ें प्रोवाइडेड that कि जो, जो भी है जेंडर, बेसिकली जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, सारे लोगों को इक्वल वेजेस मिलना चाहिए, वो सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पे वही 15% का एक्सप्लेनेशन दिया गया है, तो वो चीज़ें।
वर्कर कौन होता है, किसको हम कहेंगे कि आप वर्कर हो? कोई भी पर्सन जो आपके अप्रेंटिस नहीं हो, बेसिकली अप्रेंटिस को छोड़ के इंडस्ट्री में एम्प्लॉयड हो, कोई भी काम कर रहा हो, कैसा भी काम कर रहा हो, वो इसमें इंक्लूड होगा। कौन कौन इंक्लूड होगा, इनको भी दिया गया है, जैसे कि इंडस्ट्री का चलो छोड़ के बाकी जो जर्नलिज्म में काम कर रहे हैं, सेल्स में काम कर रहे हैं और सेल्स प्रमोशन में काम कर रहे हैं, इन सारे लोगों को वर्कर में इंक्लूड किया जाता है। किसको इंक्लूड नहीं किया जाता है, तो यहाँ पे अगेन जो डिफेंस फोर्सेस के लोग हैं उनको इंक्लूड नहीं किया जाता। तो ध्यान रहे, इससे पहले भी हमने देखा था एम्प्लॉय वाला, वर्कर वाला, इन सब में डिफेंस फोर्सेस के लोग, पुलिस के लोग, या फिर कोई मैनेजरियल पोस्ट पे है, या फिर कोई पंद्रह हज़ार से ज़्यादा रुपया ले रहा है, ये पैसा ध्यान रखना, ठीक है, पंद्रह हज़ार से ज़्यादा रुपया ले रहा है, सुपरवाइजरी की पोजीशन है उसकी, तो उसको भी वर्कर में इंक्लूड नहीं किया जाएगा, ठीक है। अब मतलब क्या है वर्कर डिफाइन करने का मतलब यही है कि ये बेसिकली बता रहे हैं कि लेबर लॉ कहाँ कहाँ इम्प्लीमेंट किया जाएगा, ठीक है। किसको वर्कर कहेंगे, अब आगे जहाँ पे भी वर्कर लिखा रहेगा, मतलब ये जो हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं, जो एक्ट हम पढ़ रहे हैं, ये केवल उन्हीं पे अप्लाई होगा, क्योंकि आपको इससे एक्सक्लूड कर दिया गया है मैनेजरियल पोस्ट वालों को, तो जहाँ कहीं पे भी कोई सेक्शन वर्कर पे लगता है वो बेसिकली इस पे नहीं लगेगा, ठीक है। इसलिए डिफिनीशन आपको ध्यान रखनी है। जो सेक्शन नंबर थ्री है हमारा, that is prohibition of discrimination on the ground of gender. Gender के नाम पे, मतलब मेल फीमेल के नाम पे वेजेज में और रिक्रूटमेंट में डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। सेम नेचर ऑफ वर्क है तो आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर पाओगे। कई सारे जगह सरकारी कंपनी में भी डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, जैसे कुछ टाइम पहले की बात करें, कुछ महीने या साल पहले की बात कर पाओगे आप, तो fighter pilot as a recruit नहीं करते थे। अभी भी जो हमारा रोड एंड बॉर्डर वाले जो ऑर्गेनाइजेशन हैं वहाँ पे रिक्रूटमेंट नहीं होता है। डिफेंस में कई सारे ऐसे सेक्टर्स हैं जहाँ पे फीमेल को रिक्रूट अभी भी नहीं करते हैं। तो ये कह लो कि कुछ चीज़ों को एक्सक्लूड किया गया है। वैसे तो डिफेंस को यहाँ पे पूरी तरीके से ही एक्सक्लूड कर दिया है क्योंकि उनका वर्किंग कंडीशन वैसी होती है, बट स्टिल कई सारी चीज़ें हैं जहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए बट हो रहा था, उसलिए ये चीज़ें ऐड किया गया है कि कहीं पे रिक्रूटमेंट में या फिर वेजेज में वोमेन के नाम पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। सेक्शन नंबर फोर है हमारा और लास्ट भी है, A decision as to dispute with regard to the same or similar nature of work. मान लीजिए जो इसके पहले डिफिनीशंस चल रही थी फॉर द सेक्शन थ्री, कि सेम नेचर या सिमिलर वर्क के लिए जेंडर के नाम पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, चाहे वो रिक्रूटमेंट में चाहे वेजेज में। उसी को यहाँ पे मेंशन किया गया है। डिसीजन की बात किया गया है, where there any dispute of whether the work is the same और सिमिलर इज नॉट। मतलब ऐसे हो सकता है ना भाई कि कोई थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करके कहे कि नहीं देखो इसमें तो हम केवल मेल को हायर करेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा उस काम से अलग है, ठीक है। तो अब कौन डिसाइड करेगा कि ये अलग है कि नहीं है, तो उस केस में डिस्प्यूट हो सकता है। तो बेसिकली जो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट होगी वो डिसाइड करेगी कि ये सेम वर्क या सिमिलर वर्क है कि नहीं है, ठीक है। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट मतलब पहले डिफिनीशन में बताया गया था, यहाँ पे देखो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट आ गया, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या अथॉरिटी, ठीक है, जिसका भी जुरिडिक्शन वहाँ पे होगा, जो डिफाइन कर रही होगी उसका जो डिफिनीशन होगा वही माना जाएगा। अब आगे जो हमारा चैप्टर नंबर टू है इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, बट आज जो हमने डिस्कस किया है इसके बेसिस पे कुछ क्वेश्चन है। तो आज के हमारे डिस्कशन पे ये हमारा क्वेश्चन है, आपको खुद आंसर देना है। इतना टाइम मैं यहाँ पे डेफिनेटली ले लूँगा, तब तक आपको आंसर दे लेना है और देखना है। लास्ट में स्केल है, परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस स्केल, आपको देखना है कि आप कितना सही कर पा रहे हो। तो पहला क्वेश्चन है कि ये कब इन्फोर्स हुआ था, जिसकी हम बात कर रहे हैं Code on Wages 2019 की। तो कब इन्फोर्स हुआ था? ये हुआ था आपका सी अगस्त एट्थ को 1920 को। इसी दिन इसको बेसिकली जो एसेंट मिल गया था, प्रेसिडेंट थे, और इसी दिन इसको गजट में पब्लिश भी कर दिया गया था। थर्टीएथ जुलाई को इसको लोकसभा में पास कराया गया था, सेकेंड अगस्त को इसको राज्यसभा में पास कराया गया था। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, होप सो हमारा डिस्कशन भी पहले हुआ था, आप सभी लोगों ने इसका सही आंसर दिया होगा। सेकेंड क्वेश्चन है, which of the following statement is are correct about the contract labour. कौन सा सही है या फिर कॉन्ट्रैक्ट लेबर हम किसे कहेंगे? पहला ऑप्शन है, होप सो इसका भी आप आंसर थोड़ा सा वीडियो पॉज करके दे लोगे। फर्स्ट ऑप्शन है, ऑप्शन नहीं है बेसिकली, यहाँ पे स्टेटमेंट ही दिया गया है, they hired by the principal employer. नहीं, प्रिंसिपल एम्प्लॉयर जैसे हम पढ़ रहे थे कि उसके नॉलेज में या विदाउट नॉलेज जो कॉन्ट्रैक्टर से हम लेबर फोर्स मंगाते हैं उसे हम कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट लेबर। डायरेक्टली उसको जो प्रिंसिपल एम्प्लॉयर है वो हायर नहीं करता है, कॉन्ट्रैक्टर से मंगाता है। तो ये ऑप्शन गलत हो गया, इसे हम कॉन्ट्रैक्ट लेबर नहीं कहेंगे। दूसरा क्वेश्चन है worker supply by the contractor. Contractor जो सप्लाई करता है उसे हम कॉन्ट्रैक्ट लेबर की कैटेगरी में रखते हैं। अब कॉन्ट्रैक्टर उस लेबर को अपने जगह पे परमानेंट में रख सकता है, ठीक है, बट वो इसको सप्लाई करेगा प्रिंसिपल एम्प्लॉयर को, वो तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ही मंगाएगा ना, तो वो चीज आपको समझना है, ठीक है। अब उसमें अगर ये उसको परमानेंटली रख रखा है जिसको यहाँ पे सप्लाई कर रहा है, अगर इसके पास वो परमानेंट है तब उसको हम कॉन्ट्रैक्ट लेबर में नहीं रखेंगे। ये थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्टिंग है, इसको आपको समझ लेना है, बट अभी इन द जनरल स्टेटमेंट ये चीज सही है, ठीक है। थर्ड है आपका include the part time employee of the company और कॉन्ट्रैक्टर। जो पार्ट टाइम लोग हैं उनको भी यहाँ पे इंक्लूड किया जाता है कॉन्ट्रैक्ट लेबर के कैटेगरी में। परमानेंट है तो इंक्लूड नहीं किया जाएगा, जिसको बेसिक पे मिल रहा है, अलाउंसेज मिल रहे हैं, उसको इंक्लूड नहीं किया जाएगा। Can include full time employee, नहीं, फुल टाइम एम्प्लॉय को कॉन्ट्रैक्ट लेबर के कैटेगरी में नहीं रखा जाता है। तो option 2 and 3 is correct. तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे आपका बी हो जाएगा। जो क्वेश्चन नंबर 3 है, अगेन आपको वही प्रोसेस, वीडियो पॉज करके आप खुद पहले चेक कर लो खुद को। Consider the following statement about the contract labour. Again उसी पे क्वेश्चन है, मैंने पहले भी कहा था इसको ध्यान देना। मैं पूछा हूं, इसका मतलब ये नहीं मैं कह रहा हूं कि एग्जाम में भी पूछा जाएगा, बट चांसेस हैं कि इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Can enjoy the benefits of the periodic increment in the pay या सोशल सिक्योरिटी, क्या ये सब कॉन्ट्रैक्ट लेबर को दिया जाता है? तो जवाब है कि नहीं दिया जाता है। ये दिया जाएगा तो वो कॉन्ट्रैक्ट लेबर में नहीं आया था, मैंने पीडीएफ में ये चीजें हाईलाइट भी किया था, बताया भी। Second, can not covered by the benefits of the periodic increment, हाँ बिल्कुल बात सही है, ये चीज़ों से वो कवर नहीं होता है, मतलब ये चीज़ें उसको नहीं मिलती हैं। नेक्स्ट है आपका this is the employer choice to give the welfare benefits to the contract labour, like ये सारी चीज़ें जो ऊपर मेंशन है, नहीं, ये एम्प्लॉयर चॉइस नहीं होता है। अगर ये सारी चीज़ें उसको मिलेगी तो उसको हम कॉन्ट्रैक्ट लेबर नहीं कहेंगे। अगर कोई एम्प्लॉयर ये सारी चीज़ें देना स्टार्ट कर देता है, एम्प्लॉयर मतलब यहाँ पे कंपनी नहीं है केवल, एम्प्लॉयर की डिफिनेशन आपने पढ़ा था, कॉन्ट्रैक्टर भी एम्प्लॉयर हो सकता है। तो कोई भी अगर किसी एम्प्लॉय को ये सारे बेनिफिट देता है तो उसको कॉन्ट्रैक्ट के कैटेगरी में नहीं रखेंगे। तो यहाँ पे ये ऑप्शन भी गलत है, केवल बी ऑप्शन सही है। ऐसा नहीं कि ऑल ऑफ एबव देख के आपको सबसे पहले ऑल ऑफ एबव लगा देने हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है, which of the following statement is are true about the direct tax. कौन सा स्टेटमेंट डायरेक्ट टैक्स के लिए सही है? बहुत आसान क्वेश्चन है। Tax chargeable under the agricultural income आगे मेंशन था तो बिल्कुल इंक्लूड है, ऑप्शन सही है। Any tax chargeable under the company profit, company में जो प्रॉफिट हुआ उस पर जो टैक्स लग रहा है बिल्कुल वो भी डायरेक्ट में आएगा। Tax chargeable under the income ये भी आएगा, हमने पढ़ा भी, तो यहाँ पे सारे ऑप्शन आपके सही हैं, डी इज करेक्ट। मुझे लगता है अभी कुछ ऐसा क्वेश्चन नहीं गया है जो आप लोगों ने सही नहीं किया होगा। क्वेश्चन नंबर 5 है, अगेन आपको खुद से कर लेना है इसको। Who is are the employer, कौन एम्प्लॉयर है? पहला person who employs one और more person in his establishment, मतलब उसके कंपनी में अगर एक या एक से ज्यादा आदमी को एम्प्लॉय करता है, एम्प्लॉयमेंट देता है, तो उसे हम एम्प्लॉयर कहेंगे। जी बिल्कुल कहेंगे, साथ सही है।
Person who or authority which has ultimate control over affairs of establishment like manager. अब देखो यहाँ पे मैंने आपको लिख दिया है, ये इसलिए लिखा है ना ताकि आपका माइंड हिट करे कि पीडीएफ में जो हमने पढ़ा था वो ऐसा कुछ था। जरूरी नहीं कि एग्जाम में लाइक करके ये सारी चीजें दे, कुछ इस तरीके से भी लिखा जाता है। ये जो स्टेटमेंट लिखा है ये manager, managerial director, principal, HR उन्हीं के बारे में बात कर रहा है ना। Person who has the authority which has ultimate control over the affairs, मतलब जो चीजें चल रही हैं एस्टेब्लिशमेंट में उसके ऊपर जिसका कंट्रोल होता है उसे हम क्या कहते हैं, पोस्ट ही होती है ना, मैनेजरियल पोस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया, बट जरूरी नहीं कि आपके एग्जाम में भी मेंशन रहे। तो इनको भी एम्प्लॉयर की कैटेगरी में रखते हैं, हाँ बिल्कुल रखते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पे आपका दोनों सही है। थर्ड ऑप्शन हो गया आपका contractor and legal representative of the deceased employer, ठीक है बिल्कुल ये भी होता है आपका जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है जो एम्प्लॉयर के मरने के बाद या फिर कॉन्ट्रैक्टर है, ये सारे लोग किस में आते हैं, एम्प्लॉयर के कैटेगरी में आते हैं। तो ऑप्शन जो क्वेश्चन नंबर फाइव है उसका ऑप्शन हो जाएगा आपका डी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, wages include which of the following. Simple simple सा क्वेश्चन है ना, वेजेज में क्या क्या चीजें इंक्लूड होती हैं। बेसिक पे इंक्लूड होता है, हाँ बिल्कुल होता है। Dearness allowances and retaining allowances include होता है, ये बिल्कुल होता है। Over time allowances, house rent और कोई बोनस वोनस दिया जा रहा है एम्प्लॉय को, क्या ये इंक्लूड होता है? जी नहीं इंक्लूड होता है। तो ऑप्शन वन एंड टू, तो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन जो सॉरी क्वेश्चन नंबर सेवन है, who is are not the worker as per the code on wages 2019, कौन वर्कर नहीं है? तो डिफेंस पर्सनल हमने पहले ही कहा था, मार्क कर लेना, ये वर्कर नहीं है, ठीक है, इनको एक्सक्लूड किया गया है। सेकेंड है employed mainly in the managerial या एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन, क्या ये हैं? जी नहीं, ये भी नहीं है। ध्यान रखें जो मैनेजेरियल पोजीशन है या फिर सुपरवाइजरी पोजीशन है जिनको पंद्रह हज़ार से ज़्यादा मिलता है उनको भी इंक्लूड नहीं किया गया है। और क्वेश्चन में भी यही पूछा गया है कि किन को इंक्लूड नहीं करना है, मतलब ये सारे इंक्लूड नहीं हैं। दैट्स मीन कि ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका डी हो जाएगा, सेवन का डी। क्वेश्चन नंबर एट है, which of the following section of the code on wages 2019 prohibited the gender discrimination. कौन सा सेक्शन है, किस सेक्शन में हम बात करते हैं कि जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, वो है आपका सेक्शन नंबर थ्री। बहुत ही लल्लू सा क्वेश्चन था, हाँ अभी आपको लल्लू लग रहा होगा, बट धीरे धीरे जब ढेर सारी चीज़ें पढ़ लोगे तो आप भूल जाओगे।
तो कई बार लोग पूछते हैं कि सर कौन सा सेक्शन इंपॉर्टेंट है, हम कौन सा सेक्शन याद करें, क्या सेक्शन भी एग्जाम में पूछेगा। तो मेरा सजेशन यही होता है कि जब कोई ऐसा सेक्शन हो जो बड़ा ही सोशल या बड़ा ही फिजिबल लग रहा हो, पूरे एक्ट में एकदम से अलग सा बात कर रहा हो, सोशल जस्टिस का बात कर बात कर रहा हो, कोई सेक्शन जेंडर जस्टिस की बात कर रहा हो, तो उस टाइप के सेक्शन को आपको याद कर लेना चाहिए। जैसे सेक्शन थ्री है जो बेसिकली किसकी बात करता है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के नहीं होना चाहिए, तो इस टाइप के सेक्शन आपको याद होने चाहिए। तो ऑप्शन थ्री करेक्ट है। अब यहाँ पे आपके परफॉर्मेंस की स्केल है, अब आप देख लो कि आप किस कैटेगरी में जाते हो। बाकी यहाँ पे आपको आंसर की मिल जाएगी। And this is the end of this video. Thank you so much for watching this. अगर आप यहाँ तक आए हो तो बिना लाइक किए आपको वीडियो को नहीं जाना चाहिए, क्योंकि डेफिनेटली आप कुछ सीख रहे होगे, आपका इंटरेस्ट होगा तभी आप यहाँ तक पहुँचे होगे। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।